तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास नाइन्थ के chapter number six line and angles के एग्जाम्पल नंबर वन, टू और थ्री। तो एग्जाम्पल नंबर वन देखते हैं, इसमें हमें दिया है in figure lines P Q and R S intersect each other at point O. इस फिगर के अंदर हमें दो लाइन दी है, एक लाइन है पी क्यू और एक लाइन है आर एस, और ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं कौन से पॉइंट पर? ओ पॉइंट पर, जो कि ये वाला पॉइंट है, यहाँ पर ये इंटरसेक्ट कर रही हैं। If angle P O R ratio R O Q, तो पी ओ आर कौन सा है? पी ओ आर ये वाला एंगल, ठीक है, और दूसरा angle R O Q means ये वाला एंगल। तो इन दोनों एंगल्स का हमें रेशो दे रखा है कितना? Five ratio seven. Find all the angles, तो हमें यहाँ पर चार एंगल्स दे रखे हैं, चारों की हमें वैल्यू फाइंड आउट करके बतानी है। तो हमें कौन कौन से एंगल का रेशो दे रखा है? एक एंगल ये वाला है पी ओ आर और एक एंगल है ये वाला, इसका नाम क्या है? आर ओ क्यू। इन दोनों एंगल्स का रेशो हमें गिवन है फाइव रेशो सेवन। तो देखो हमें एक चीज पता है कि ये पूरे के पूरे दोनों के दोनों एंगल्स को अगर हम मिलाएं तो ये कौन सी वाली लाइन पर बन रहे हैं? पी ओ क्यू लाइन पर। तो इन दोनों एंगल्स का सम कितना होगा? 180 डिग्री, क्योंकि लीनियर पेयर जहां पर बनता है, लीनियर पेयर में एंगल्स का सम कितना होता है? 180 डिग्री। मैंने यहां पर आपको बताया था कि अगर दो एंगल्स मिलकर इस तरीके से हाफ सर्कल बना रहे हो तो उन दोनों एंगल्स का सम कितना होता है? 180 डिग्री। वहां पर हम कह देते हैं वो लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स बना रहे हैं। तो यहां पर ये इसी तरीके से दे रखा है। इन दोनों को अगर आप देखोगे तो ये इस तरीके से क्या बना रहे हैं? हाफ सर्कल टाइप का बना रहे हैं। तो अब ये अगर इसको आप फाइव मानते हो और इसको अगर सेवन मानते हो तो फाइव और सेवन का सम तो नहीं हो सकता 180। तो जब भी आपको क्वेश्चन के अंदर रेशो दे रखा होगा तो आप इसको कुछ मानते हो, और मानोगे कैसे? पहले इसका सॉल्यूशन देखो किस तरीके से आपको रिप्रेजेंट करना है। पहले लिखते हैं हम क्वेश्चन के अंदर कि हमें गिवन क्या क्या है। जब भी आपके सामने फिगर वाले ज्योमेट्री के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें पहले आप गिवन लिखोगे, फिर जो आपको फाइंड आउट करना है या प्रूव करना है उसके बाद आप सॉल्यूशन शुरू करोगे। तो गिवन क्या क्या है? गिवन है हमारे पास कि lines P Q and R S ये क्या कर रही हैं? इंटरसेक्ट कर रही हैं एट ओ। और हमारे काम की चीज क्या है कि पी ओ आर और आर ओ क्यू इन दोनों का रेशो कितना है? फाइव रेशो सेवन। और हमें फाइंड आउट क्या करना है? तो टू फाइंड, फाइंड हमें करने हैं ऑल फोर एंगल्स। चारों के चारों एंगल्स हमें इसके अंदर फाइंड आउट करके बताने हैं जो यहां पर दे रखे हैं। तो अब यहां पर देखो, तो सबसे पहले हम क्या काम करेंगे, जो हमें दोनों एंगल्स दे रखे हैं एंगल पी ओ आर इसको कुछ मानेंगे, जैसे हमने इसको क्या मान लिया? फाइव एक्स और एंगल आर ओ क्यू इसको क्या मान लेंगे हम? सेवन एक्स जब भी आपके सामने इस तरीके से रेशो दे रखा होगा तो आप उसको कुछ लेट कर लोगे, एज्यूम कर लोगे अपनी तरफ से। अब आपको पता है इन दोनों एंगल्स का सम कितना होने वाला है? 180। तो आप लिखोगे एंगल पी ओ आर और एंगल आर ओ क्यू, इन दोनों का सम होगा 180 डिग्री, क्योंकि ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं? लीनियर पेयर। ठीक है, ये वाला एंगल और प्लस ये वाला एंगल। तो पी ओ आर अभी हमने कितने का माना है? फाइव एक्स का, और आर ओ क्यू कितने का है? ये हो गया सेवन एक्स का, इक्वल टू में 180 डिग्री। फाइव एक्स और सेवन एक्स कितने हो जाएंगे? ट्वेल्व एक्स इक्वल टू में 180। अब ये एक्स के मल्टीप्लीकेशन में इधर ट्वेल्व, यहाँ पर बीच में मल्टीप्लाई माना जाता है, तो ये इधर आ जाएगा किसमें? डिवाइड में। तो 180 के डिवाइड में कितना आ गया? ट्वेल्व। तो ट्वेल्व से इसको कैंसिल कर लोगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, कितना बचेगा यहाँ पर? सिक्स। सिक्स और जीरो कितने हो जाएंगे? सिक्सटी। तो ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई अपने पास? फिफ्टीन। और हमने क्या क्या एंगल माने थे? एंगल पी ओ आर था फाइव एक्स और एंगल आर ओ क्यू कितना था? सेवन एक्स। तो अब यहां पर एक्स की वैल्यू का आप पुट कर दोगे, तो देयरफॉर एंगल पी ओ आर जो कि कितना था? फाइव एक्स, तो फाइव और एक्स की जगह पर कितना आ जाएगा? फिफ्टीन। तो फिफ्टीन फाइव जो कितना हो गया? सेवेंटी फाइव डिग्री। मीन्स ये वाला जो एंगल है ये कितने डिग्री का है? सेवेंटी फाइव डिग्री का। और एंगल आर ओ क्यू ये कितने का माना था? सेवन एक्स, तो सेवन और एक्स की जगह पर कितना आ जाएगा? फिफ्टीन, जो अभी हमने वैल्यू निकाली है। तो फिफ्टीन सेवन जा कितना हो जाएगा? वन हंड्रेड फाइव डिग्री। तो अपने पास अब दो एंगल्स आ चुके हैं, एंगल पी ओ आर जो कि ये वाला एंगल था, पी ओ आर ये वाला एंगल कितने का आ चुका है? सेवेंटी फाइव डिग्री का। और ऐसे ही एंगल आर ओ क्यू जो दूसरा एंगल हमें दे रखा था आर ओ क्यू, ये कितने का आ गया? वन हंड्रेड फाइव डिग्री का। आप देख भी सकते हो इन दोनों को अगर हम प्लस करेंगे तो कितना आएगा? वन हंड्रेड एट्टी। और इन दोनों का हमें रेशो दे रखा था, इसका मतलब ये है कि अगर आप सेवेंटी फाइव और वन हंड्रेड फाइव को काटोगे ना तो कितना रेशो आएगा? रेशो आएगा फाइव रेशो सेवन। जैसे फिफ्टीन से आप इसको काटते हो तो फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव और फिफ्टीन सेवन जा वन हंड्रेड फाइव, फिफ्टीन से कट जाएंगे दोनों तो फाइव रेशो सेवन। अब ये दो एंगल तो आ गए अपने पास, दो एंगल और रह गए। तो दो एंगल कौन कौन से हैं? एक है ये वाला पी ओ एस जो कि ये वाला एंगल है, और एक एंगल है क्यू ओ एस। तो इन दोनों एंगल्स को कैसे निकालें? तो कल एक प्रॉपर्टी और बताई थी, वर्टिकली अपोजिट। अगर कहीं पर इस तरीके से कैंची टाइप की या सिजर बन रही होती है तो वहां पर ये आमने सामने के जो एंगल्स हैं ये इक्वल होते हैं। मीन्स अगर ये सेवेंटी फाइव का है तो ये वाला जो एंगल है क्यू ओ एस, ये वाला एंगल भी कितने का हो जाएगा? सेवेंटी फाइव का। और अगर आर ओ क्यू वन हंड्रेड फाइव का है तो पी ओ एस वाला एंगल भी कितने का हो जाएगा? सेवेंटी फाइव का। ये चीज मैंने आपको इंट्रोडक्शन में डिटेल में समझाई थी, वहां पर आप देख सकते हो। तो नाउ हम लिख सकते हैं कि एंगल पी ओ आर के इक्वल कौन सा वाला एंगल बैठेगा अपना? ये वाला, जिसका नाम क्या है? क्यू ओ एस या फिर एस ओ क्यू। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं क्यू ओ एस, और ये दोनों क्यों इक्वल हैं? क्योंकि ये है वर्टिकली अपोजिट Angles, ठीक है। तो पी ओ आर तो हम निकाल चुके हैं ना, कितने का है? 75 का। तो इसका मतलब एंगल क्यू ओ एस भी कितने का हो जाएगा? 75 डिग्री का, ठीक है। तीन एंगल आ गए अपने पास। उसके बाद आता है ये वाला एंगल पी ओ एस, तो ये पी ओ एस वाला एंगल किसके इक्वल होगा? पी ओ एस ये है, तो ये वाला एंगल हो जाएगा आपका इस वाले एंगल के इक्वल, आर ओ क्यू के इक्वल। तो एंगल आर ओ क्यू किसके इक्वल होगा? पी ओ एस के, एंगल पी ओ एस। और ये भी क्यों इक्वल है? क्योंकि ये है वर्टिकली अपोजिट Angles, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आर ओ क्यू पता है कितने का है? 105 का। तो एंगल पी ओ एस भी कितने का हो जाएगा? एंगल पी ओ एस भी 105 डिग्री का ही होगा, ठीक है। तो अपने पास चारों के चारों Angles आ चुके हैं। ये 75 तो ये भी 75, ये 105 तो ये वाला भी 105, क्योंकि ये सिजर में बन रहे हैं। तो जब भी आपको रेशो दे रखा हो तो आपको क्या कर लेना है, उसके आगे कोई वेरिएबल मान के इस तरीके से आप कर दोगे। फाइव एक्स और सेवन एक्स जैसे मैंने यहाँ पर माना है, जरूरी नहीं है एक्स ही मानो, फाइव ए और सेवन ए मान लो, उन दोनों को प्लस करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व ए आएगा। तो कुछ भी मानकर आप कर सकते हो, लेकिन तरीका यही है। और इसी के साथ हो गया ये अपना एग्जाम्पल नंबर वन। अब हम देखते हैं एग्जाम्पल नंबर टू। तो एग्जाम्पल नंबर टू में हमें दिया है in figure ray O S stand on the line P O Q. एक लाइन दे रखी है हमें पी ओ क्यू नाम की, उसके ऊपर एक रे है जिसका नाम क्या है? ओ एस, ठीक है, ये वाली। Ray O R and ray O T are angle bisectors of angle P O S and angle S O Q respectively. इसके अंदर दो रे है, एक रे है जिसका नाम क्या है? ओ आर, जो कि ये वाली रे है, और एक रे है कौन सी? ओ टी। तो ओ टी कौन सी रे है? ये वाली। तो ये दोनों की दोनों जो रे है ये बाइसेक्टर है एक एंगल पी ओ एस की। तो पी ओ एस ये वाला पूरा एंगल है यहां से यहां तक, इसके दो बराबर हिस्से कर रही है कौन सी लाइन? ये ओ आर। ओ आर वाली जो लाइन है वो कौन से वाले एंगल के दो हिस्से कर रही है? पी ओ एस के, क्योंकि इसने यहाँ पर दे रखा है बाइसेक्टर। तो बाइसेक्टर का मतलब होता है दो बराबर हिस्से कर देना। तो इस वाले एंगल के, मान लीजिए एंगल जो भी हो, मान लीजिए अगर ये एंगल 100 डिग्री का है तो 100 डिग्री का मतलब ये है कि ये वाली जो लाइन है ओ आर नाम की जो रे है, इसने 50 डिग्री इधर कर दिया होगा और 50 डिग्री इधर कर दिया होगा। ऐसे ही हमें दे रखा है कि ये जो रे ओ टी है, तो ओ टी ये वाली है, तो इस वाली रे ने कौन से वाले एंगल का हाफ़ कर दिया है? मतलब कौन से वाले का ये बाइसेक्टर है? एस ओ क्यू तो एस ओ क्यू ये वाला एंगल है तो इसका हाफ़ का मतलब ये है कि अगर ये पूरा का पूरा एंगल मान लीजिए एक सेकंड के लिए कि अगर ये 80 का है तो ऊपर की तरफ़ 40 नीचे 40 एक्चुअल में इतने के नहीं है, लेकिन अगर मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि ये जो लाइंस है, इन लाइन का काम क्या होता है बाइसेक्टर का, उस पूरे के पूरे एंगल का ये हाफ़ कर देती है, जो भी ये एंगल दे रखा हो। उसके बाद हमें बताया एंगल पी ओ एस ये पूरा का पूरा एंगल यहाँ से यहाँ तक कितने का है, ये एक्स का है। और हमें बताना है एंगल आर ओ टी तो आर ओ टी कौन सा एंगल है? तो आपको देखना अब आर ओ टी तो आपको बताना है यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये वाला एंगल कितने का होगा? आर ओ टी ये वाला इतना हिस्सा। तो आर ओ टी निकालने के लिए मैं क्या काम करूँगा? मैं निकालूँगा आर ओ एस मतलब ये वाला एंगल यहाँ से लेकर यहाँ तक का। पहले ये वाला एंगल निकाल लेंगे आर ओ एस और फिर उसमें ये वाला एंगल एस ओ टी जो है, इसको प्लस कर देंगे। तो इस वाले एंगल को और इस वाले को एंगल को प्लस करके ये पूरा का पूरा एंगल बन जाएगा, जिसका नाम क्या है? आर ओ टी समझ गए ना? तो अब सबसे पहले हमें जो क्वेश्चन में गिवन है, उसकी हम हेल्प ले लेते हैं और उससे हम देखते हैं कि हम आर ओ टी कैसे लेकर आएँगे। तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन के अंदर बताया है कि एंगल पी ओ एस कितने डिग्री का है? एक्स का। मतलब उसका जो मान दे रखा है, वो वैल्यू दे रखी है, वो एक्स और उसके बाद अगर हम देखें आर ओ एस कितने का होगा तो अगर ये पूरा का पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो पी ओ एस है, अगर ये पूरा एक्स है तो ये वाला एक्स का आधा हो जाएगा। हाफ़ का मतलब क्या है? आधा कर देना। हाफ़ क्यों हो रहा है? क्योंकि ओ आर ने इसका आधा कर दिया तो आप लिख सकते हो कि एंगल आर ओ एस जो है, वो हाफ़ हो गया किसका? एंगल पी ओ एस का। ये पी ओ एस एंगल है, इसका हाफ़ इस वाली लाइन ने किया है। तो आप यहाँ पर लिखकर भी दिखा सकते हो कि O R is the bisector is the bisector of angle of angle P O S मैंने यहाँ पर बताया था ओ आर किसकी बाइसेक्टर है? पी ओ एस की। तो बाइसेक्टर का काम आधा करने का होता है। पी ओ एस की वैल्यू एक्स है तो हम पी ओ एस की जगह क्या रख देते हैं? एक्स तो ये हो गया R O S equal to one by two और पी ओ एस की जगह कितना आ गया? एक्स इतना समझ गए? इसको हम मान लेते हैं, ये वाली हो गई अपने पास इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट ठीक है? क्योंकि मेरे को अभी मैंने आपको बताया, एक तो मुझे आर ओ एस चाहिए, एक मेरे को ये वाला चाहिए एस ओ टी तो ये वाला तो मैं निकाल चुका हूँ, ये कितना आ गया? वन अपॉन टू एक्स अब मैं ये वाला और निकाल लूँगा तो मेरे पास इन दोनों को प्लस करके ये आर ओ टी की वैल्यू आ जाएगी। अब आगे देखो। अब अगर मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक का एंगल देखा जाए, ये वाला एंगल कितना है? ये है पी ओ एस ये जो इतना एंगल है, ये कौन सा है? ये है पी ओ एस और दूसरा एंगल इधर वाला कौन सा है? ये एस ओ क्यू यही वाले दोनों Angles की बात कर रहा हूं मैं, एस ओ क्यू ये वाला। तो इन दोनों Angles का सम कितना होगा? इन दोनों Angles का सम होगा 180 डिग्री, क्योंकि अगर दो Angles अगर हम ले रहे हैं, मान लीजिए एक सेकंड के लिए, ना तो ये वाली लाइन है, ठीक है, और ना ही ये वाली लाइन है, बस ये वाली लाइन दे रखी है बीच में ये वाली। तो एक एंगल कौन सा है? पी ओ एस, और एक कौन सा है? एस ओ क्यू। तो इन दोनों Angles का सम कितना हो जाएगा? 180 डिग्री, क्योंकि ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं? लीनियर पेयर। तो यहां पर अब आप लिखोगे angle P O S plus angle S O Q, इन दोनों का सम कितना होगा? 180, क्योंकि ये मिलकर क्या बना रहे हैं? लीनियर पेयर, ठीक है। अब आगे देखो, पीओएस तो हमें पता है कितने का, पीओएस तो इसने क्वेश्चन में ही दे रखा है, वो है एक्स का, और इधर क्या बचा? S O Q equal to 180 degree. ये एक्स इधर प्लस का इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो angle S O Q equal to 180 minus X, ठीक है। तो ये मुझे पूरा का पूरा यहां से लेकर यहां तक का एंगल पता चल चुका है, ये वाला कितने का है? 180 माइनस एक्स, लेकिन मुझे तो बस इतना चाहिए ना ये वाला हिस्सा एस ओ टी। तो ये एस ओ टी जो है ये इस पूरे का आधा होगा, एस ओ क्यू का हाफ होगा। तो आप क्या लिखोगे कि एस ओ टी जो एंगल है, एंगल एस ओ टी वो आधा है किसका? एंगल एस ओ क्यू का। जैसे यहां पर ये वाला जो एंगल था आर ओ एस, ये वाला एंगल किसका आधा था? आर ओ एस एंगल जो था वो पी ओ एस का आधा था, और आधा किसने किया था? ओ आर ने। तो इसी तरीके से अगर आप इधर की तरफ देखते हो तो ये वाला एंगल कौन सा है? ये है एस ओ क्यू, तो इसका आधा किसने कर दिया? ओ टी वाली लाइन ने। तो इसका आधा कौन सा बैठेगा? ये वाला एंगल जिसका नाम क्या है? एस ओ टी। तो एस ओ क्यू की वैल्यू यहां से उठाकर रख देते हैं हम, ये जो हमारे पास आई है, तो angle S O T equal to, और ये हाफ क्यों है आप यहां पर लिखकर दिखाओगे, क्योंकि यहां पर ओ टी जो रे थी वो क्या कर रही थी? बाइसेक्ट कर रही थी। तो आप यहां पर लिखोगे O T is the bisector of angle S O Q, ठीक है, इसलिए हाफ हो गया। जैसे यहां पर आपने लिखकर दिखाया था ऐसे ही यहां पर लिख के दिखा दिया। तो वन अपॉन टू और एस ओ क्यू की जगह पर कितना रख देंगे? एस ओ क्यू की जगह पर आ जाएगा 180 और फिर माइनस एक्स, ठीक है। अब हमारे पास एस ओ टी की भी वैल्यू आ गई, और आप इसको और आगे सॉल्व कर सकते हो। इस वन अपॉन टू को अंदर ले जाओ तो अंदर कैसे जाता है ये? वन अपॉन टू की मल्टीप्लाई 180 में भी होगी और वन अपॉन टू की मल्टीप्लाई एक्स में भी होगी। तो वन अपॉन टू की मल्टीप्लाई जब वन वन एट्टी में करेंगे तो ये हो जाएगा one eighty upon two minus one की जब एक्स में करूँगा तो कितना हो जाएगा वन एक्स, तो वन एक्स को एक्स ही लिख लेते हैं और अपॉन में टू। यहाँ पर टू से ही कैंसिल हो गया कितनी बार, नाइन्टी बार, तो ये कितनी आ गई value ninety minus x upon two. तो ये वाला एंगल आ गया मेरे पास ninety minus x upon two. अब आगे देखो, मुझे कौन सा एंगल निकालना था, एंगल आर ओ टी। तो angle R O T equal to, इसके अंदर कौन कौन से एंगल है, एक तो ये वाला एंगल है, इसका नाम क्या है आर ओ एस, तो इसका नाम लिख देते हैं आर ओ एस। और एक एंगल ये वाला है, इसका नाम क्या है एस ओ टी, तो एंगल एस ओ टी। तो आर ओ एस की वैल्यू अभी निकाल चुके हैं हम, कितनी है वन अपॉन टू एक्स। तो इसको वन अपॉन टू एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, एक्स अपॉन टू ही लिख लो भाई, वन एक्स का मतलब एक्स ही तो है। और प्लस एस ओ टी की वैल्यू यहाँ पर अभी निकाली है वो कितनी है ninety minus x upon two, तो ये हो गया ninety minus x upon two. ये प्लस का एक्स अपॉन टू, ये माइनस का एक्स अपॉन टू, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। तो आर ओ टी की वैल्यू कितनी आ गई, आर ओ टी एंगल जो है वो आ गया अपने पास कितने डिग्री का, नाइन्टी डिग्री का। ठीक है, तो ध्यान से देख लेना कौन सा किसका आधा है, इसको चाहे तो आप पीछे से रिवाइंड करके एक दो बार देखो, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये। तो ये हो गया एग्जाम्पल नंबर टू। अब हम देखते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री। तो एग्जाम्पल नंबर थ्री में दिया है in figure O P O Q O R and O S are four rays. इसके अंदर चार रे हैं, एक ओ पी है, एक ओ क्यू है, एक ओ आर है और एक ओ एस है। ये चार रे हैं। रे क्या होती हैं, लाइन क्या होती है, लाइन सेगमेंट क्या होती है, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में डिटेल में बता रखा है। ठीक है, आगे देखो, उसके बाद कह रहा prove that angle P O Q. तो पी ओ क्यू कौन सा एंगल है, ये वाला। एंगल क्यू ओ आर, तो क्यू ओ आर मीन्स ये वाला angle. Angle S O R, तो एस ओ आर मीन्स ये वाला एंगल। और एंगल पी ओ एस, तो पी ओ एस हो गया ये वाला एंगल। इन सारे के सारे एंगल्स का सम मिलाकर कितना बैठाना है, 360। और आपको दिख भी रहा होगा ये कंप्लीट एंगल बन रहा है, तो कंप्लीट एंगल तो 360 डिग्री का ही होता है। तो हम इसको प्रूव कैसे करें, क्योंकि ये प्रूव करने का क्वेश्चन है। तो प्रूव करने के लिए आपको क्या काम करना पड़ेगा, पहले इसमें इस लाइन को, मतलब इस रे को थोड़ा इधर की तरफ एक्सटेंड करोगे, ताकि आप ऊपर और नीचे क्या लगा सको, लीनियर पेयर। क्योंकि हमें पता है लीनियर पेयर के अंदर दो एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है, वहाँ से दो इक्वेशन बनाएँगे और 180 और 180 को जोड़कर कितना ले आएँगे, 360। तो देखो मैंने क्या चीज समझाई है, ध्यान से समझो। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है, इसके अंदर एक रे आपको कोई सी प्रोड्यूस करनी है। तो कौन सी वाली रे को प्रोड्यूस करे लेते हैं हम, इस वाली रे को।
जिसका नाम है ओ क्यू। तो हमने इस रे को इधर की तरफ आगे बढ़ा लिया थोड़ा सा ऐसे, ठीक है। अपनी तरफ से कंस्ट्रक्शन हम कर सकते हैं। और मान लीजिए यहाँ पर हमने कोई नाम दे दिया पी क्यू आर एस, मान लीजिए यहाँ पर क्या नाम दे दिया टी। अब आगे देखो सॉल्यूशन। तो सबसे पहले क्या काम करते हैं हम, इस जो चीज हमने यहाँ पर बढ़ाई है पहले इसको लिखोगे कि हमने प्रोड्यूस करी है कौन सी लाइन, क्यू ओ, कौन से पॉइंट तक, टी पॉइंट तक। तो produce Q O to a point, और कौन सा पॉइंट, टी। उसके बाद अब यहाँ पर आप ध्यान से देखते रहना मैं कौन कौन से Angles को ले रहा हूँ और कौन कौन से Angles को हम लेकर उसमें हम बना रहे हैं लीनियर पेयर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेते हैं एक ये वाला एंगल, इसका नाम क्या है, इसका नाम है टी ओ पी। और एक एंगल अपना ये वाला हो गया, इसका नाम क्या है, पी ओ क्यू। इन दोनों Angles का सम कितना बैठेगा, इन दोनों Angles का सम बैठेगा 180 डिग्री, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक ये हाफ सर्कल है। कौन सी वाली लाइन पर, इस वाली लाइन के ऊपर, जो कि लाइन कौन सी है, टी ओ क्यू। और टी ओ क्यू पर ये ओ पी एक रे है, और रे जो होती है वो यहाँ पर हमने देखा दो एंगल बना रही है, और दोनों Angles आपस में कैसे कहलाएँगे फिर, लीनियर पेयर। तो यहाँ पर आप लिखोगे since O P stands on line, कौन सी लाइन, इस वाली लाइन का नाम क्या है, टी ओ क्यू। तो यहाँ पर दो एंगल बन रहे हैं, एक है ये वाला जिसका नाम क्या है, P O T, angle P O T, और एक ये वाला एंगल है जिसका नाम क्या है, P O Q, angle P O Q. इन दोनों Angles का सम कितना होगा, 180 डिग्री, क्योंकि ये क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर। ठीक है, यहाँ तक समझ गए। अब यहाँ पर हमने नीचे की तरफ देखा तो यहाँ पर कितने Angles हैं, यहाँ पर तो तीन एंगल हैं, एक एंगल ये वाला है, एक एंगल ये वाला है, एक एंगल ये वाला है। तो यहाँ पर तीनों को मिलाकर हम लीनियर पेयर तो कह नहीं सकते, क्योंकि लीनियर पेयर के अंदर कितने Angles होने चाहिए, दो, लेकिन यहाँ पर तीन है, लेकिन तीनों के तीनों मिलकर बना तो स्ट्रेट एंगल ही रहे हैं। ये तीनों के तीनों एंगल मिलकर क्या बना रहे हैं, स्ट्रेट एंगल। तो स्ट्रेट एंगल में भी सम कितना होता है, 180 डिग्री। ये चीज मैंने आपको कल डिटेल में बताई थी पिछली वाली वीडियो में कि अगर लीनियर पेयर है तो उसके अंदर दो एंगल होंगे, और स्ट्रेट एंगल के अंदर जितने भी एंगल दे रखे हो, तीन हो चार हो, लेकिन अगर वहाँ पर इस तरीके से किसी लाइन के ऊपर बैठ रहे हैं वो सारे के सारे Angles, तो उनका सम भी कितना होता है, 180 डिग्री, उसको हम क्या कह देते हैं, स्ट्रेट एंगल। तो यहाँ पर इन तीनों Angles का सम भी हम कितना रख देंगे, 180 डिग्री। तो नाम अब इनका लिखना शुरू करोगे आप, now सबसे पहले इस वाले एंगल का नाम, इसका नाम क्या हो गया? T O S angle T O S plus फिर इस वाले एंगल का नाम, इसका नाम हो गया S O R angle S O R plus फिर इस वाले एंगल का नाम, इसका नाम क्या हो गया? Q O R angle Q O R इन तीनों का सम भी कितना होगा? 180 डिग्री, क्योंकि ये तीनों मिलकर कैसे एंगल बना रहे हैं? स्ट्रेट एंगल स्ट्रेट एंगल और ये कौन सी वाली लाइन पर लाई कर रहे हैं? इस वाली पर ही, ठीक है? तो अब यहाँ पर हम इसको मान लेते हैं, ये हो गई अपनी इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट और ये वाली हो गई इक्वेशन नंबर सेकंड। ये वाला आप समझ ही गए पी ओ टी कौन सा एंगल है? पी ओ टी हो गया ये वाला एंगल पी ओ टी और पी ओ क्यू कौन सा एंगल है? पी ओ क्यू हो गया ये वाला एंगल पी ओ क्यू अब इन दोनों इक्वेशंस को हम क्या कर देते हैं? ऐड। तो आप लिखोगे adding equation number first and equation number second. तो ऐड कैसे होते हैं? ऐड इस तरीके से किया जाता है कि ये जो एल एच एस वाला है मतलब इक्वल टू के लेफ़्ट हैंड साइड वाला है, वो लेफ़्ट हैंड साइड वाले में जुड़ेगा और जो राइट हैंड साइड वाला है, वो राइट हैंड साइड में। इक्वल टू के राइट हैंड साइड में 180 और 180 है। तो पहले हम इसको लिख लेते हैं angle P O T plus angle P O Q plus angle T O S plus angle S O R plus angle Q O R equal to इधर ये 180 में क्या प्लस हो जाएगा? 180 तो 180 प्लस 180 अब यहाँ पर आप देखो जो आपको चीज़ प्रूव करनी थी, ये वाली चीज़ आपको प्रूव करनी है। तो इधर की तरफ़ क्या लाना है? 360 तो इन दोनों को प्लस करके 360 तो आ गया। और इनमें से चारों में से कौन कौन से एंगल हैं आपके पास? पहले देखते हैं पीओक्यू है क्या? तो पीओक्यू ये रहा। चलो इसको हमें छेड़ना नहीं है तो पीओक्यू लिख लेंगे। क्यू ओ आर है क्या अपने पास? तो क्यू ओ आर भी है। ये रहा क्यू ओ आर ठीक है? तो इसको भी नहीं छेड़ना है। एंगल एस ओ आर तो एंगल एस ओ आर ये रहा। ठीक है? और उसके बाद एंगल पी ओ एस तो इसमें कहीं पी ओ एस नहीं है मतलब इन दोनों को चेंज करके हमें क्या बनाना पड़ेगा? पी ओ एस तो पहले हम उनको लिख लेते हैं जो जो अपने पास हैं। तो एंगल पी ओ क्यू वो तो दे रखा है, पहले इसको लिख लिया हमने एंगल पी ओ क्यू फिर एंगल क्यू ओ आर पहले इसको लिख लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर यही दे रखा है। आगे पीछे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उससे। अगर मान लीजिए कहीं पर ऐसे लिख रहा है two plus three plus four अगर मैं इसको two plus four plus three लिख दूँगा तो ऐड करके तब भी वही नंबर आएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आगे पीछे आप उसको लिख सकते हो।
उसके बाद आता है एंगल एस ओ आर ठीक है, अब दो एंगल बचे अपने पास कौन कौन से? एक पीओटी बचा, इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक ब्रैकेट में, और एक बचा मेरे पास कौन सा एंगल टी ओ एस तो मुझे ये दोनों के दोनों तो प्रूफ में लाने ही नहीं थे, मुझे इन दोनों की जगह क्या लाना है? देखिए पीओ क्यू हो गया क्यू ओ आर हो गया एस ओ आर हो गया, बचा क्या पी ओ एस तो अब हम देखते हैं क्या इन दोनों को प्लस करके पी ओ एस वाला एंगल बन रहा है। तो पी ओ टी कौन सा एंगल है? पी ओ टी है ये वाला एंगल, ठीक है? और टी ओ एस कौन सा है? टी ओ एस है ये वाला एंगल। तो इन दोनों एंगल्स को प्लस करके कौन सा एंगल बन रहा है? ये वाला पूरा का पूरा एंगल बन रहा है, जिसका नाम क्या है? पी ओ एस ठीक है, ध्यान से देखो, पी ओ टी ये वाला एंगल हो गया यहां से यहां तक, और T O S, T O S ये ये वाला एंगल हो गया। तो जब इस वाले एंगल को और इस वाले एंगल को ऐड करोगे तो ये पूरा एंगल बन गया ना, यहां से लेकर यहां तक। तो इस वाले एंगल का नाम क्या है? पी ओ एस। तो हम इसकी जगह पर क्या लिख देंगे? पी ओ एस। तो हो गया P O Q plus angle Q O R plus angle S O R, और इन दोनों को प्लस करके हमने फिगर में चेक करा कौन सा एंगल बन रहा है, पी ओ एस, और इक्वल टू में कितना हो गया? थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री। और यही चीज हमको क्या करनी थी? प्रूव करनी थी। तो लास्ट में आप लिख दोगे हैंस प्रूव्ड, ठीक है। इसी के साथ ही आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री भी कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसकी जो एक्सरसाइज है सिक्स पॉइंट वन, और अगर तीनों एग्जाम्पल्स में किसी में आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना।